आज हम बात करने वाले हैं कि फैट लॉस या मसल गेन करने के लिए दिन में पाँच से छः मील लेना ज़रूरी है या तीन मील लेने से भी हमारा काम चल सकता है। तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। इस वीडियो को, इस टॉपिक को अच्छी तरह समझने के लिए आप दूसरा पार्ट ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सिक्के के दूसरे पहलू का भी पता लग सके। जैसे कि इंडियन स्टाइल की अगर हम बात करें तो हमारे इंडियन स्टाइल फ़ूड के अंदर या हमारे कल्चर के अंदर दिन में तीन ही मेजर मील्स होती हैं, ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर। अगर हम शहर की बात करें तो गांव में भी अगर हम बात करें तो वैसे ही तीन टाइम लोग जो डेली रूटीन में सिंपल जो सेडेंटरी लाइफ जी रहे हैं लोग, वो तीन टाइम ही खाना खाते हैं। और जैसा कि आजकल जो ट्रेंड चला हुआ है फिटनेस का, जो फिटनेस ट्रेनर्स ने चला रखा है, Nutritionist ने चला रखा है, मेरे जैसे Nutritionist ने चला रखा है कि पाँच से छः मील का जो डाइट प्लान का ट्रेंड चलाया हुआ है, वो भी वेस्टर्न स्टाइल हमारे यहाँ पे लोग फॉलो करने लगे हैं। तो बात करेंगे कि दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है और क्या दोनों के अंदर कोई डिफरेंस है भी या नहीं। अगर हम थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड की बात करें, इसके बारे में काफ़ी रिसर्चेज हो चुकी हैं। थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड क्या है? जो कैलोरीज इस्तेमाल करती है हमारी बॉडी फूड को डाइजेस्ट करने के लिए। मान लीजिए हम कोई खाना खा रहे हैं तो उसको डाइजेस्ट करने के लिए, अब्जॉर्ब करने के लिए जो कैलोरीज इस्तेमाल होगी, जो एनर्जी इस्तेमाल होगी, उसे थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड कहा जाता है। तो इसके बारे में काफ़ी रिसर्चेज हो चुके हैं। 1982 की रिसर्च मैं आपको एक बताता हूँ, जिसमें दो ग्रुप्स को same amount of calories, same amount of protein, carbs and fat, एक ग्रुप को दो मील के अंदर दिया गया और दूसरे ग्रुप को सिक्स मील के अंदर दिया गया। तो एंड ऑफ द डे जब रिजल्ट कंपेयर किए गए तो metabolic rate, thermic effect of food दोनों का सेम पाया गया। सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी इस्तेमाल हुई बॉडीज़ की दोनों की, उतना ही खाना डाइजेस्ट करने के लिए। ऐसे ही बहुत सारी रिसर्चेस हो चुकी हैं जिसमें 2001 में, 2014 में, 1995 में, जिनमें डिफरेंट मील फ्रिक्वेंसीज को कंपेयर किया गया। दो वर्सेस छः meals, three versus two meals, four versus two meals, जिनमें किसी में भी कोई डिफरेंस नहीं पाया गया। अगर आप सेम अमाउंट ऑफ कैलोरीज ले रहे हैं तीन मील्स के अंदर और सेम अमाउंट ऑफ कैलोरीज आप डिवाइड कर देते हैं सिक्स मील के अंदर, तो थर्मिक इफेक्ट ऑफ फूड या मेटाबॉलिक रेट में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। अगर हम इस नज़रिए से देखें तो या तो आप चाहे दिन में तीन मील लीजिए या सिक्स मील लीजिए, आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो उसको एडजस्ट कर लेगा। आपकी जो एनर्जी एक्सपेंडिचर होगा उस फूड को डाइजेस्ट करने के लिए वो दोनों में सेम ही रहेगा। अगर आपको लगता है कि आपका शेड्यूल सिस्टम सेट नहीं हो सकता, आप दिन में पाँच से छः मील नहीं ले सकते, आप तीन या चार मील ही लेना चाहते हैं दिन में, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी बॉडी उस फूड को डाइजेस्ट कर लेती है, उसके मैक्रोज को ऑब्जर्व कर लेती है, तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं हैगा। डेफिनेटली आप तीन मील लेके भी अपने गोल्स की तरफ बढ़ सकते हैं। पाँच से छः मील लेना कोई ज़रूरी नहीं है अगर हम इस एंगल से देखें तो।